नमस्कार and welcome you all to studyiq। मैं हूं prashant dhawan और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में। हाल ही में चाइना देखिए अपने सरकारी मीडिया ग्लोबल टाइम्स की वजह से बहुत ज़रा बुरा फंस गया था और इनको लिटरली एक छापा हुआ आर्टिकल इंटरनेट से डिलीट करना पड़ा। नाउ इधर आप देख पाओगे आर्टिकल हिट एंड स्कूट, इसका मतलब होता है पहले मारना फिर भाग जाना। चाइना ने jaishankar साहब के साथ कुछ हद तक ऐसा ही किया है। चाइना के ग्लोबल टाइम्स ने हाल ही में jaishankar साहब को टारगेट करते हुए एक बहुत ज़्यादा हेटफुल आर्टिकल पब्लिश किया। इसमें मैं कहूँगा किसी कंट्री के विदेश मंत्री के बारे में इस तरीके से ओपनली बोलना काफ़ी अजीब था। जो लाइंस वहाँ पर लिखी हुई थी बहुत अजीब थी। सबको लग रहा था कि ग्लोबल टाइम्स को ऐसा आर्टिकल पब्लिश करने की क्या आवश्यकता आन पड़ी। तो जैसे ही क्रिटिसिज्म इस आर्टिकल के प्रति बढ़ना शुरू हो गया तो चाइना ने जो इंग्लिश वर्जन है इसका पहले ये रिमूव कर दिया और अब बताया जा रहा है कि चाइना के सोशल मीडिया से जो इसका मैंड्रिन वर्जन है, जो चाइनीज लैंग्वेज का वर्जन है, वो भी हटा दिया गया है। और रीज़न क्या है इस सब का? देखिए रीज़न बहुत ही सिंपल है। बहुत ही जल्द ब्रिक्स समिट आने वाला है। ब्रिक्स समिट व्लादिमीर पुतिन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। बताया जा रहा है इस बार के ब्रिक्स समिट में पुतिन इंडिया और चाइना दोनों को इकट्ठा लाने की कोशिश करेंगे रशिया में। तो उससे पहले, उससे कुछ ही हफ्ते पहले अगर चाइना ऐसा आर्टिकल पब्लिश कर देता है जहां पर लिटरली ये लोग कहते हैं कि देखिए china india relations में सबसे बड़ी एक प्रॉब्लम अगर है तो वो एस jaishankar खुद हैं, ऐसा आर्टिकल जब वो पब्लिश कर देते हैं तो ऑब्वियसली उनको वो आर्टिकल डिलीट करना ही था। ना एक बार मैं आपको दिखाता हूं कि ये आर्टिकल दिख कैसे रहा है, क्योंकि अभी भी जो इसका लिंक है ये गूगल सर्च में अवेलेबल है। बस आप अगर इस पर क्लिक करोगे तो आर्टिकल आपको शो नहीं होगा। ना इधर आप देख पाओगे आज के समय आप अगर China Jaishankar सर्च करते हो गूगल न्यूज़ पर तो बहुत सारे आर्टिकल्स आपके सामने आ जाएंगे। फिर नीचे आता है यहाँ पर ग्लोबल टाइम्स का ये वाला आर्टिकल, इसकी जो हेडलाइन है ये पढ़िए, भारत की डिप्लोमेसी में सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, एस jaishankar प्रॉब्लम। अगेन ये जो टाइटल है बहुत ज़्यादा प्रोवोकेटिव है, डायरेक्टली एक इंडिविजुअल को टारगेट किया जा रहा है एक बड़े समिट से पहले। और अब एक बात नोट करना, मैं जैसे ही इसको ओपन करने की कोशिश करता हूं ना, यूआरएल नॉट फाउंड, ऐसे लग रहा है किसी ने इमरजेंसी में डिलीट किया ये आर्टिकल, कि बीजिंग से फोन आ गया है कि क्या छाप दिया ये, और उसके बाद you know जो भी इंटर्न था यहाँ पर उसने जल्दी से बस उड़ा दिया ये आर्टिकल। हालांकि सर्च इंजन पे हर जगह ये आर्टिकल जो इसका मेन लिंक है, जो क्विक लिंक है, ये अवेलेबल है। अब यहाँ पे आप एक बात पूछ सकते हैं, अच्छा जो मेन हेडलाइन थी ना इस आर्टिकल की वो ये थी चाइना के हिसाब से कि इंडिया चाइना के रिलेशंस में जो मेन प्रॉब्लम है ये डॉक्टर jaishankar खुद है। अगर ये लोग ऐसा कह रहे हैं तो एक बार को आप कह सकते हैं jaishankar साहब भी तो काफ़ी बार कह चुके हैं कि इंडिया की एक स्पेशल चाइना प्रॉब्लम है और इसी वजह से जो भी इन्वेस्टमेंट्स आनी है ना चाइना से, इन्हें हमें स्क्रूटनाइज करना होगा, देखना होगा कि वो इन्वेस्टमेंट्स कहाँ से आ रही है, किस सेक्टर में आ रही है। तो ये उन्होंने कही है बात। देखो मुझे यहाँ पर ये बोलना पड़ेगा, जो ये हेडलाइन है ना इससे काफ़ी ज़्यादा हेटफुल ये आर्टिकल था। जो नीचे बातें लिखी हुई थी ना, लिटरली आप कह सकते हैं कैरेक्टर असैसिनेशन वाली थी। यहाँ पर देखिए चाइना के सरकारी न्यूज़ आउटलेट ग्लोबल टाइम्स पर यह लिखा हुआ था कि jaishankar साहब के लिए नेशनल इंटरेस्ट वाली चीज़ें इंपॉर्टेंट है नहीं, जब इंडिया चाइना के रिलेशंस इंप्रूव होते हैं तो ये घबरा जाते हैं। लिटरली ग्लोबल टाइम्स कह रहा है कि इंडिया के विदेश मंत्री घबरा जाते हैं जब इंडिया चाइना के रिलेशंस इंप्रूव होते हैं। और इन दी एंड इन्होंने एक लाइन यहाँ पर यह भी लिख दी कि इनके लिए मेन कंसर्न ये रहती है कि यूएसए को कैसे प्लीज किया जाए, यूएसए के पक्ष में कैसे बातें की जाएं। बहुत ज़्यादा मैं कहूँगा बड़ा आरोप है। और अगर ना आरोप है, ये इतना ज़्यादा एक अजीब सी स्टेटमेंट लगती है क्योंकि किसी ने भी डॉक्टर एस jaishankar साहब की जो स्टेटमेंट्स हैं पिछले एक दो सालों की वो फॉलो करी है, कोई भी ये कहेगा कि यूएसए के अगेंस्ट एक स्ट्रॉन्ग स्टांस लेने वाले, ये मैं लिटरली कह सकता हूं भारत के शायद पहले विदेश मंत्री होंगे जो इतना स्ट्रॉन्ग स्टांस लेते हैं इन फ्रंट ऑफ यूएस। और जो ये आर्टिकल की कंट्रोवर्सी हुई है ना रिसेंटली, इसके बाद jaishankar साहब ने एक क्लैरिफिकेशन यहाँ पर यह भी दिया है। देखो, मैंने कभी ये नहीं कहा कि चाइना के साथ हम बिजनेस नहीं करना चाहते, चाइना के साथ बिजनेस हो रहा है ऑब्वियसली, हम बिलियंस ऑफ डॉलर्स का इंपोर्ट करते हैं चाइना से, मगर इशू ये है कि चाइना की जो इन्वेस्टमेंट्स हैं ये किसी ऐसे सेक्टर में तो नहीं आ रही जिसको लेकर कल को हम पछताएं। फॉर एग्जाम्पल, भारत का डिफेंस सेक्टर है, स्पेस सेक्टर है, टेलीकॉम सेक्टर है, वहां पर चाइनीज कंपनीज बहुत बड़ा स्टेक परचेज कर ले क्योंकि पैसा तो उनके पास बहुत सारा है। फिर उस केस में अगर मान लो चाइना इंडिया के रिलेशंस कल को खराब होते हैं तो हम क्या करेंगे? हमारी जो लिटिल एक कोर इंडस्ट्री है वो चाइना ओन करता होगा। तो अगेन यहाँ पर उन्होंने बात कही है कि कभी भी ये इंडिया चाइना के बिजनेस के अगेंस्ट नहीं थे, but issue is which sector और किन शर्तों पे इन्वेस्टमेंट्स आ रही हैं। तो देखो जो ये आर्टिकल है ये काफी अजीब था और मुझे एक बात ये भी और लगी, लोगों ने ना वैसे इस आर्टिकल को डीपली रिसर्च किया है कि ये आर्टिकल एक्चुअली किस ऑथर के अंडर पब्लिश हुआ था। जब सर्च किया गया तो ऑथर गुमनाम था, नहीं तो यूजुअली आप देखोगे ऐसे आर्टिकल्स या तो कोई चाइनीज यूनिवर्सिटी का कोई प्रोफेसर लिखता है या फिर कोई इनके आर्मी का कोई जनरल लिख देगा कुछ ऐसे आर्टिकल, मगर इस केस में कंप्लीटली एक गुमनाम आदमी था, ग्लोबल टाइम्स में आर्टिकल पब्लिश हो रखा था। यूजुअली ऐसा काम, मतलब बिल्कुल आप कह लीजिए एक एनोनिमस ऑथर से ऐसे आर्टिकल ये छपाते हैं जब चाइनीज गवर्नमेंट को डायरेक्टली कुछ बात पहुंचानी होती है बट वो खुद पर आरोप लेना नहीं चाहते। तो क्लियरली कहीं ना कहीं कम्युनिकेशन गैप हुआ है, एक बड़ा ब्लंडर हुआ है चाइना से, क्योंकि मैं आपको बता दूं रशिया में ना ब्रिक्स का जो समिट है धीरे-धीरे इसकी जो मीटिंग्स हैं ये और ज़्यादा फ्रीक्वेंट हो रही हैं। जैसे आपको पता होगा भारत के जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं अजीत डोभाल साहब, ये रिसेंटली गए हैं रशिया में। ये हो सकता है कि वैंग यी से मिले in Russia, line of actual control यहाँ पर डिस्कस की जाए और फिर उसके बाद पॉसिबिलिटी है कि मोदी जी और शी जिनपिंग दोनों रशिया के शहर कजान में मिले और व्लादिमीर पुतिन पूरी दुनिया के सामने इंडिया के पीएम और चाइना के प्रेसिडेंट का हाथ पकड़ के खड़े हों और दुनिया को ये शो करें कि देखिए ब्रिक्स आज के समय कितना ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल फोरम बन चुका है। चाहे रशिया को जी एट से निकाल दिया हो कई साल पहले, रशिया पर वेरियस और सैंक्शंस इंपोज कर दिए हो, रशिया आज भी जो मेन कंट्रीज है दुनिया की, जो फ्यूचर की इकोनॉमी संभालेगी, उनके साथ रशिया कंधे से कंधा मिला के खड़ा है। तो रशिया के लिए देखिए ये समिट बहुत इंपॉर्टेंट है, तो मैं सरप्राइज नहीं होऊंगा रशिया ने लिटरली चाइना को बोल रखा होगा कि एटलीस्ट जब तक ये समिट चल रहा है इंडिया के अगेंस्ट कुछ बहुत ज़्यादा खराब स्टेटमेंट मत दे देना, कुछ ऐसा मत बोल देना जिससे ये पूरा समिट खराब हो जाए। इंडिया अनाउंस कर दे कि पीएम मोदी बिजी हैं, थोड़ा सा उनको कहीं पर कुछ फंक्शन अटेंड करना है तो वो नहीं आ पाएंगे, ऐसा ना हो जाए। तो I am sure Russia भी यहाँ पर कहीं ना कहीं इन्वॉल्व रहा होगा। और अब वैसे देखना यह है कि जो कजान में ब्रिक्स का समिट होगा वहां पे क्या डेवलपमेंट सामने आती है। जो मच अवेटेड ब्रिक्स करेंसी थी, क्या उसको लेकर पुतिन एक बड़ी अनाउंसमेंट करते या नहीं करते, this will be very interesting to see. But अभी के लिए यहाँ पे मैं आपसे जानना चाहूंगा एक क्वेश्चन, आपके हिसाब से जो भी ये आर्टिकल की एक कंट्रोवर्सी हुई है, क्या ये चाइना की तरफ से एक मिस्टेक थी, एरर हो गया, या फिर ये बिल्कुल प्लान तरीके से किया गया, हिट एंड स्कूट का केस है कि आर्टिकल पब्लिश करो, बात जो बोलनी है बोल दो, फिर डिलीट कर दो, डिसोन कर दो, और बात ऑब्वियसली पूरी दुनिया में ये फैल ही जाएगी। बताइए आपके हिसाब से क्या आपको लगता है चाइना ने ये इंटेंशनली किया है, जानबूझ के किया है, या फिर ये बस एक इनोसेंट सी मिस्टेक थी? मैं जानना चाहूंगा आपका ओपिनियन, लिखेगा अपने थॉट्स कमेंट सेक्शन में। और फाइनली आपसे पूछूंगा एक एमसीक्यू। एमसीक्यू यहाँ पर यह है कि बारका न्यूक्लियर एनर्जी प्लांट, इस पर लिटरली मैंने एक वीडियो बनाई है आज, आपको बताना है कि ये किस कंट्री में आपको मिलेगा। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस, भारत, सऊदी अरेबिया, कतर या फिर United Arab Emirates. Comment section में करिए उत्तर, जो लोग देंगे सही आंसर उनकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूंगा ताकि बाकी लोग समझ पाएं कि सही उत्तर क्या है। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आज आखिरी दिन है studyiq के लॉन्ग टर्म यूपीएससी बैच में एनरोल करने का, क्योंकि आज के बाद से हम और बच्चों को एनरोल नहीं कर पाएंगे क्योंकि कोर्स स्टार्ट हो चुका होगा। ऐसा तो है नहीं कि एक बार एक बैच स्टार्ट हो जाए तो आप आधे रास्ते में स्टूडेंट्स को कर रहे हो enrol, that is not possible. तो आपके पास एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है आज आज के लिए। कमेंट सेक्शन में जाइए इस वीडियो की और यहाँ पे आपको पिन कमेंट में ये दिख जाएगा UPSC long term P2I foundation batch 2026 के लिए हमने इसको डिजाइन किया है, क्योंकि इस कोर्स की जो वैलिडिटी है ये 36 महीने की है, तो आराम से आपके पास टाइम होगा। अगर आप एक कॉलेज स्टूडेंट हैं, आपके पास समय है कि आराम से प्रिपेयर करके आपको एक प्रॉपर अटेम्प्ट देना है यूपीएससी का, तो आप ये कोर्स कर सकते हैं परचेस। आज आखिरी दिन है ये कोर्स लेने का, और जो ये प्राइस यहाँ पर लिखा है, never ever pay this price. Simply यहाँ पर कोड आपको टाइप करना है PD10 और प्राइसेस अपने आप गिरना शुरू हो जाएंगे। You will be able to save a lot of money basically.
आप पर मंथ हज़ार रुपये भी पे नहीं कर रहे होंगे, हज़ार रुपये से भी कम में आप परचेज कर सकते हैं studyiq का long term UPSC live course. So इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as I always say, may the gods watch over you.